हाय एवरीवन दोस्तों, सिक्योरिटी प्रिंटिंग प्रेस की तरफ से बहुत ही बिगेस्ट अपॉर्चुनिटी निकल कर आ रही है, परमानेंट रिक्वायरमेंट निकल कर आ रहा है आईटीआई और डिप्लोमा वाले कैंडिडेट के लिए। इस रिक्वायरमेंट की बात किया जाए तो ये नोटिस पब्लिश हुआ है एक दस दो हज़ार बाईस को, यानी कल के डेट में ये रिक्वायरमेंट पब्लिश हुआ था वेबसाइट पे। यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नंबर मेंशन किया गया है और जैसे नीचे चलेंगे तो नंबर ऑफ वैकेंसी की तरफ आपको लेकर चलेंगे, जो कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं नेम ऑफ द स्ट्रीम, यानी जो भी क्वालिफिकेशन है, जो नेम ऑफ द पोस्ट है, यहाँ पे देख सकते हैं जूनियर टेक्नीशियन प्रिंटिंग या कंट्रोल के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 61 रहने वाली है। यूआर के लिए 35, ईडब्ल्यूएस के लिए 5, एससी के लिए 10 और एसटी वाले कैंडिडेट के लिए 4, ओबीसी के लिए 1 यानी 14 और टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 68 हो जाएगा, जिसमें से पीडब्ल्यूडी वाले कैंडिडेट के लिए 3 और एक्स सर्विसमैन के लिए 8 नंबर ऑफ वैकेंसी रहने वाली है। जूनियर टेक्नीशियन फिटर की बात किया जाए तो total number of vacancy 6 रहने वाली है, जिसमें से यूआर के लिए third three number of vacancy रहने वाली, ईडब्ल्यूएस के लिए 1, एससी के लिए 1, एसटी के लिए 1 और टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी आपका 6 हो जाएगा। जैसे नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप देखते हैं जूनियर टेक्नीशियन टर्नर की बात किया जाए तो नंबर ऑफ वैकेंसी 1 रहने वाली है। जूनियर टेक्नीशियन वेल्डर की बात की जाए तो नंबर ऑफ वैकेंसी 1 रहने वाली है। जूनियर टेक्नीशियन इलेक्ट्रिकल की बात किया जाए तो 3 रहने वाली है, जिसमें कैटेगरी वाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं डिस्ट्रीब्यूट किया गया। जूनियर टेक्नीशियन इलेक्ट्रॉनिक्स एंड या इंस्ट्रूमेंटेशन वाले कैंडिडेट के लिए 3 नंबर ऑफ वैकेंसी रहने वाली है और फायरमैन के लिए 1 नंबर ऑफ वैकेंसी रहने वाली है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की बात किया जाए, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट 83 रहने वाला है। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि ये रिक्वायरमेंट फाइनली इसी साल फाइनली आप लोगों को टोटल ये प्रक्रिया हो जाना है, फाइनली सिलेक्शन दे देगी। टोटल इसमें एग्जाम डेट वगैरह मेंशन, एग्जाम डेट, डेट मेंशन कर दिया गया, टोटल पैटर्न वगैरह मेंशन कर दिया। चलिए मैं आपको क्वालिफिकेशन की तरफ लेकर चलना चाहूँगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं जूनियर टेक्नीशियन प्रिंटिंग या कंट्रोल की बात किया जाए तो प्रिंटिंग में जो भी candidate full time ITI certificate लिए होंगे, रिकॉग्नाइजेड फॉर एनसीवीटी हो चाहे एससीवीटी हो, दोनों बोर्ड से अगर कोई भी एनसीवीटी हो या एससीवीटी वाले कैंडिडेट भी फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रिंटिंग या प्लेट मेकिंग यहाँ पे टोटल मेंशन कर दिया गया। यदि आपके पास ये क्वालिफिकेशन नहीं है तो यहाँ पे फाइनली फुल टाइम डिप्लोमा होना चाहिए किसमें, printing technology from government college से। केवल गवर्नमेंट वाले कॉलेज ही जो भी कैंडिडेट गवर्नमेंट कॉलेज से प्रिंटिंग में डिप्लोमा किएंगे इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अगर एज की बात किया जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मिनिमम एज आपको 18 ईयर और मैक्सिमम 25 ईयर आने वाला है, जिसमें आपको एज रिलैक्सेशन भी मिलने वाला है। जो भी क्राइटेरिया को नहीं फुलफिल करेंगे वो, वो एज रिलैक्सेशन ले सकते हैं और इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे नीचे आएंगे तो इंजीनियरिंग में बात किया जाए तो यहाँ पे जूनियर टेक्नीशियन फिटर की देख सकते हैं full time ITI certificate recognized recognized from NCVT या SCVT in fitter trade. जो भी फिटर से यदि आप टू ईयर का आईटीआई सर्टिफिकेट ले चुके हैं किसी भी एनसीवीटी या हो या एससीवीटी तो फाइनली इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। एज की बात सेम रहने वाला है, अठारह से पच्चीस ईयर की रहने वाली है। जो भी कैंडिडेट इस फॉर्म को एज अगर यदि आपका एक्सपायर हो जाता है तो एज रिलैक्सेशन लेकर भी इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। जूनियर टेक्नीशियन टर्नर की बात की जाए, full time ITI certificate recognise from NCVT या हो या एससीवीटी टर्नर में आपका सर्टिफिकेट रहना चाहिए, तो इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। नीचे जैसे आएंगे एज क्राइटेरिया सबके लिए सेम ही रखा गया है। जूनियर टेक्नीशियन वेल्डर की बात किया जाए तो यहाँ पे देख सकते हैं फुल टाइम आईटीआई वेल्डर में होना चाहिए और यहाँ पे देख सकते हैं एज सेम सभी नंबर ऑफ वैकेंसी पे रहने वाला। जूनियर टेक्नीशियन इलेक्ट्रिकल की बात किया जाए तो इलेक्ट्रिकल में आपका आईटीआई होना चाहिए और एज जो है कि यहाँ पे अठारह से पच्चीस होना चाहिए। जैसे नीचे आएंगे तो जूनियर टेक्नीशियन इलेक्ट्रॉनिक्स या इंस्ट्रूमेंटेशन वाले कैंडिडेट के लिए हो तो जो भी कैंडिडेट आईटीआई किए होंगे इस ट्रेड में तो इस फॉर्म को ईजिली फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पे रिसोर्स ये नॉन टेक्निकल रिक्वायरमेंट रहने वाली है फायरमैन के लिए, तो जो भी कैंडिडेट नॉन टेक्निकल हैं तो ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को देख सकते हैं। जैसे नीचे आएंगे तो आपको कुछ important date and term, date term and condition दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं post reserve for physical handicap ex serviceman, तो वो सब टोटल आपको कैटेगरी वाइज ऊपर मेंशन कर दिया गया है इस नोटिफिकेशन में। तो यहाँ पे कैटेगरी वाइज जो भी कैंडिडेट पी डब्ल्यू दिव्यांग कैंडिडेट होते हैं उनको कैटेगरी मेंशन कर दिया गया है। फ़ी की तरह लेकर चलना चाहूँगा कि फ़ी इसमें क्या रहने वाला है। फ़ी से पहले मैं एलिजिबिलिटी कंडीशन को देखना चाहूँगा। जो भी candidate nationality a candidate must be either citizen of India या देख सकते हैं सिटीजन ऑफ इंडिया है तो सभी लोग भारत के नागरिक ही हैं, सब सभी लोग इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। जो भी अदर कंडीशन कंडीशन है अदर कंट्री के लिए ये कंडीशन है, तो ऑल इंडिया कैंडिडेट फाइनली इस फॉर्म को ईजिली फॉर्म को भर सकते हैं। जैसे नीचे आएंगे तो ये ये फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हो चुका है फाइनली एक दस दो हज़ार बाईस से इकतीस दस दो हज़ार बाईस तक इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और जो भी इसमें नीचे मेंशन किया गया है तो इसमें कुछ फ़ी भी आपको लगने वाला है। देख सकते हैं दोस्तों इसका tentative date of the exam which will be conducted online at selected centre. यहाँ पे आप देख सकते हैं नवंबर या तो दिसंबर में इसका फाइनली एग्जाम आप लोगों का क्लियरली हो जाएगा हंड्रेड परसेंट इसमें बता दिया गया है। तो आप प्रिपरेशन में जो भी डीआरडीओ कैंडिडेट प्रिपरेशन कर रहे हैं फाइनली आप लोगों को बहुत ही हेल्प मिलने वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एज रिलैक्सेशन की बात किया जाए तो यहाँ पे कैटेगरी वाइज एज रिलैक्सेशन को आपको डिस्प्ले करा दिया गया। जो भी कैंडिडेट लेना चाहेंगे तो वो ले सकते हैं इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए। फ़ी की बात किया जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एग्जामिनेशन फ़ी रेस रुपीस अगर देखा जाए तो सिक्स हंड्रेड रहने वाले इंक्लूडिंग ऑफ जीएसटी रहेगा। इसमें जो U R E W S O B C वाले कैंडिडेट के लिए सिक्स हंड्रेड रहने वाले और अदर जो कैटेगरी हैं S C S T P W D उनको टू हंड्रेड टोटल इसमें फीस लगने वाला है। तो इसका अप्लाई लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, वहाँ पे डायरेक्टली आप क्लिक करके इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। और आपको ऑनलाइन यदि आपके पास सुविधा है ऑनलाइन करने के लिए तो आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस की बात किया जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सिलेक्शन प्रोसेस में selection selection of the post will be done through the online online examination आप लोग का होने वाला है। और यहाँ पे देख सकते हैं टेस्ट नेम पार्ट वन ए में क्या क्या आप लोग का आने वाला है। पार्ट बी टू सेक्शन में आप लोग का एग्जाम होने वाला है, जिसे देख सकते हैं आप कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है किसमें से कितना नंबर आएगा। और यहाँ पे आप लोगों का साठ मिनट रहने वाला है पार्ट ए में। और यहाँ पे पार्ट बी की बात किया जाए तो टेक्निकल सब्जेक्टेड जो भी जिस कैटेगरी से फॉर्म फिलअप करेंगे उनके कैटेगरी से साठ क्वेश्चन रहेगा, जिसमें नब्बे मैक्सिमम मार्क रहेगा और साठ मिनट करेगा। टोटल एक सौ बीस मिनट का आपको टाइम दिया जाएगा इस एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए। तो ये जो भी इंपॉर्टेंट टर्म एंड कंडीशन था टोटल मैं आपको शेयर कर दिया। और जो भी इस चैनल पर फर्स्ट बार विजिट किए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।